Hello students, welcome to Faisal Concepts. Students, आज की वीडियो में हम different technologies in embedded systems का जो टॉपिक था हम उसको कंटिन्यू करेंगे। पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस कर लिया जो हमारे पास एम्बेडेड सिस्टम में पहले नंबर की टेक्नोलॉजी है प्रोसेसर टेक्नोलॉजी, उसको हमने डिस्कस कर लिया, उसकी डिफरेंट टाइप्स हमने डिस्कस कर ली। आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है सेकंड नंबर पे जो टेक्नोलॉजी IC Technology और थर्ड नंबर पे जो Design Technology है उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारे पास IC Technology है वो क्या है। अब IC Technology इंटीग्रेटेड सर्किट को कहते हैं हम, जो जो हमारे पास एक, हम इसको शॉर्टली कह सकते हैं कि एक चिप होती है। यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास चिप है, इसको हम इंटीग्रेटेड सर्किट का नाम देते हैं और इसको हम कहीं पर भी, यहाँ पर अब देखें कोई सिस्टम होगा वहाँ पर जाकर इसको फिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर कहते हैं कि IC technology differ in their customization to a design, मतलब कि हर सिस्टम के डिज़ाइन के अकॉर्डिंगली जो है उनकी कस्टमाइजेशन वो डिफरेंट होती है। अब IC के देखिए ऊपर कहता है कि डिफरेंट लेयर्स होते हैं। अब देखिए ये जो है ना इसके ऊपर डिफरेंट लेयर्स बने हुए हैं, कहता है ये टेन या मोर हो सकते हैं। तो देखिए ये अराउंड हमारे पास कुछ फोर्टीन है या ट्वेल्व है, तो ये इसके ऊपर डिफरेंट लेयर्स होते हैं। अब हम बात कर लें कि IC की भी हमारे पास डिफरेंट टाइप्स होती हैं, that is full custom, very large scale integration VLSI, या फिर हम कह देते हैं कि सेमी कस्टम या PLD programmable logic device. तो ये हमारे पास डिफरेंट जो है IC technologies की टाइप्स होती हैं। तो चलिए वन बाय वन अब हम इनको भी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले अगर हम देख लेते हैं full custom very large scale integrations को, तो इसमें क्या होता है कि जो सारे लेयर्स होते हैं ना वो ऑप्टिमाइज हो जाते हैं एक एम्बेडेड सिस्टम के पर्टिकुलर डिजिटल इम्प्लीमेंटेशन के लिए, राइट। इसमें क्या क्या काम हम करते हैं, ट्रांजिस्टर्स हम प्लेस करते हैं, ट्रांजिस्टर्स की साइजिंग करते हैं, राउटिंग द वायर्स, मतलब वायर्स जो है जितने भी कनेक्शंस हमने करने हैं वो करते हैं। अब इसके बेनिफिट्स अगर हम देख लेते हैं तो बेनिफिट्स में हम कहते हैं कि इसका साइज़ बहुत स्मॉल है, पावर इसकी बहुत लो कंजम्पशन है और परफॉर्मेंस जो है इसकी एक्सीलेंट कंजम्पशन है। अब इसकी जो ड्रॉबैक्स की अगर हम बात कर लेते हैं कि वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन हमने करनी है चूँकि, तो हमारे पास जो इसकी एनआरई कॉस्ट होगी, नॉन रिकरिंग इंजीनियरिंग कॉस्ट, वो काफ़ी ज़्यादा हाई आ जाती है। तो जब कॉस्ट हाई आ जाती है तो उसमें क्या है कि फिर चूँकि हमने लार्ज स्केल इंटीग्रेशन करनी है, वेरी लार्ज स्केल, तो अब उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा इंटीग्रेशन करने में, तो जो मार्केट डिप्लॉयमेंट टाइम है वो भी इंक्रीज़ हो जाता है। तो लॉन्ग टाइम टू मार्केट इसका ड्रॉबैक है। नेक्स्ट अगर हम आ जाते हैं सेमी कस्टम्स के ऊपर, तो इसमें हम कहते हैं कि इसके इस इसमें लोअर लेयर्स जो होते हैं उनको हम या फुली या पार्शली बिल्ड करते हैं डिफरेंट एम्बेडेड सिस्टम की इम्प्लीमेंटेशंस के लिए, राइट। तो इसमें क्या होता है कि designers are left with routing of wires और may be placing some blocks. तो इसके बाद इतना काम करने के बाद जो फुली और पार्शली हमने लोअर लेयर्स बिल्ड कर लिए हैं, उसके बाद बस सिर्फ वायर्स की राउटिंग का काम रह जाता है, कनेक्शंस का काम रह जाता है। अब इसके बेनिफिट्स की अगर बात कर लेते हैं तो इसकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छी है, साइज़ भी हमारे पास नॉर्मल ही होता है, अच्छा साइज़ होता है जो कि हमारे पास बेनिफिशियल साइज़ है, राइट। अगर इसकी नॉन रिकरिंग इंजीनियरिंग कॉस्ट की बात कर लेते हैं तो वो हमारे पास बहुत कम होती है as compare to the full custom implementation. Drawback की बात कर लें तो डिप्लॉयमेंट टाइम का इशू आ जाता है, time to market time time to market का जो इशू आ जाता है वो जो है वो काफ़ी ज़्यादा ले लेता है। स्टिल हमारे पास वीक्स टू मंथ्स लग जाते हैं इसको डेवलप करने के लिए। तो ये हमारे पास इसका ड्रॉबैक आ जाता है सेमी कस्टम का। अब अगर हम बात कर लेते हैं PLD प्रोग्रामेबल लॉजिक डिवाइस की, तो इसमें हम क्या कहते हैं कि ऑल लेयर्स ऑलरेडी एग्जिस्ट, मतलब कि जो सारे लेयर्स हैं वो पहले से ही मौजूद होते हैं, आपको उनको जो है ना दोबारा से बनाने की ज़रूरत नहीं है, जिस तरह से हम बाकी जो सर्किट्स थे उनमें बना रहे थे। तो इसमें क्या होता है कि डिज़ाइनर्स की मर्ज़ी होती है, मतलब उनको काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है कि वो अपनी ही एक IC जो है ना वो ख़रीद के लगाएं, बनाने की ज़रूरत नहीं है, वो परचेज़ करके और वहाँ पर एम्बेड करके अपना काम उससे करवा सकते हैं, राइट। तो अब कहता है कि डिफरेंट कनेक्शंस जो आईसीज़ के ऊपर है वो भी वो ख़ुद से कर सकता है और डिफरेंट जो उसकी डिज़ायर्ड फंक्शनैलिटी है उसको एज़ अकॉर्डिंगली इम्प्लीमेंट कर सकता है। तो इसकी जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट एग्जांपल है वो है एफ पी जी ए की, field programmable gate array, right. तो ये इसकी बहुत most commonly used popular example है। अगर इसकी बेनिफिट्स की बात कर लेते हैं तो हम कहते हैं कि जो IC है ना जो हमें चाहिए होती है वो मार्केट में इजीली अवेलेबल होती है। Low non recurring engineering cost, मतलब कि अब देखें अब हमने बिल्ड तो कुछ भी नहीं करना तो थोड़ा ही कॉस्ट आएगा नॉन इंजीनियरिंग कॉस्ट, तो वो काफ़ी लो होती है। अब इसकी ड्रॉबैक्स की बात कर लेते हैं तो इसमें क्या होता है कि हमने ख़ुद से बिल्ड नहीं करना, बाहर से ला के हमने डिफरेंट चीज़ें उसमें एम्बेड करनी है, तो इसका साइज़ बढ़ जाएगा, एक्सपेंसिव हो जाएगा क्योंकि हमने परचेजिंग बहुत करनी होती है, पावर कंजम्पशन बहुत ज़्यादा हो जाती है और इसकी परफॉर्मेंस जो है फिर वो काफ़ी अफेक्ट होती है, तो परफॉर्मेंस इसकी स्लो हो जाती है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं मोरेज लॉ की। अब मोरेज लॉ क्या कहता है कि IC ट्रांजिस्टर की जो कैपेसिटी होती है वो पास्ट हर 18 मंथ्स गुजरने के बाद वो डबल हो रही है for the past several decades. Decades मतलब पिछले 10 सालों से, मतलब 20-30 सालों से जो IC ट्रांजिस्टर की कैपेसिटी है वो डबल होती जा रही है, राइट। तो ये हमारे पास मोरेज लॉ है जो कहता है, राइट।
अब हम बात कर लेते हैं कि इसमें मोरेज लॉ को हमने डिस्कस कर लिया। अब नेक्स्ट हम आ जाते हैं कि हमारे पास अब ये उसकी ग्राफिकल इलस्ट्रेशन ही है कि अब देखें यहाँ से ट्रांजिस्टर 1984 में किधर थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता देखें कि ट्रांजिस्टर ऊपर की तरफ जा रहे हैं, तो ट्रांजिस्टर्स का जो यूज़ है ना वो बहुत ज़्यादा होता जा रहा है। तो ये थी हमारे पास IC Technology. और अब हम बात कर लेते हैं Design Technology की। Design Technology में हम सारी जो है टेक्नोलॉजी को डिज़ाइन करते हैं। इसमें क्या होता है कि इसमें हम अपने डिज़ायर्ड सिस्टम की फंक्शनैलिटी को अब इम्प्लीमेंटेशन की तरफ लेकर आते हैं। अब हमारे पास सारी चीज़ें मौजूद हैं तो हम उसमें कंपाइलेशन करते हैं, सिंथेसिस करते हैं और टेस्टिंग करते हैं, वेरिफिकेशन करते हैं और एट the end अपनी टेक्नोलॉजी को हम डिज़ाइन करते हैं उसकी प्रॉपर फंक्शनैलिटी के लिए, उसकी प्रॉपर जो हम उससे जो इम्प्लीमेंटेशन करवाना चाहते हैं उसके लिए, राइट। तो ये था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने आ, दोनों टेक्नोलॉजीज़ को डिस्कस कर लिया। इसी के साथ हमारे जो टेक्नोलॉजीज़ हमारे एम्बेडेड सिस्टम में यूज़ होती हैं उसका टॉपिक भी क्लोज़ हो जाता है। I hope so आपको आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके।